तो ये तस्वीरें दिखाते हुए जल्दी से, चूंकि ragini nayak जी आपने ये प्रश्न पूछा था, सबसे पहले आपको सुना देते हैं जब aajtak ने ये प्रश्न प्रधानमंत्री के सामने रखा था, ताकि आगे आप ये फैक्चुअली इनकरेक्ट बात कभी ना बोले। सुनिए,
सर, जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थे, आप कई मर्तबा आपका इंटरव्यू करने का मौका हम लोगों को दिया करते थे। अब जब आप प्रेस प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते और इंटरव्यू करने का मौका भी कम ही कम मिलता है। तो लोग ये पूछते हैं कि जी मोदी जी हर तरह के सवाल का जवाब दे सकते हैं, तो आखिरकार प्रेस कॉन्फ्रेंस या इंटरव्यू क्यों नहीं करते?
ये सवाल aajtak ने प्रधानमंत्री से पूछा है। रागिनी जी, आप अब अपनी बात, सुधांशु जी की बातों का जवाब दे सकती हैं।
Thank you Anjana जी, आखिरी के दो मिनट का समय आपने मुझे दे दिया। तो देखिए, मैं ये कहना चाहती हूँ, ये मुंह और मसूर की दाल, पैंतालीस साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी जो है वो मोदी जी के राज में है। पैंतीस साल में सबसे ज्यादा महंगाई मोदी जी के अन्य अन्याय काल में है। पचहत्तर साल में सबसे ज्यादा रुपये की गिरावट मोदी जी के अन्याय काल में है। यही नहीं, कह रहे हैं अस्सी करोड़ लोगों को पांच किलो राशन दे रहे हैं, उसके बाद भी ग्लोबल हंगर इंडेक्स में एक सौ ग्यारहवां नंबर जो है वो मोदी जी के कार्यकाल में पहुंच रहा है। किसानों की जो आय थी उसको दुगना करने की बात कर रहे थे दो हज़ार बाईस तक, एन एस एस ओ के आंकड़े बताते कि सत्ताईस रुपया प्रतिदिन किसान जो है वो कमा पा रहे हैं। अपने उद्योगपति मित्रों का सोलह लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ हो जाता है, किसानों का एक रुपए का भी नहीं। और जो आम आदमी है, दस में से आठ लोगों की आय देश में कम हो रही है, ये सच्चाई है। उसके बाद आप वो कहते हैं ना, दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, पहले आईना रख लिया कीजिए, तो यू पी ए कार्यकाल की बात आप बाद में कीजिएगा। अब मैं आपको एक बात और जल्दी से बता देती हूँ। देखिए, भगवा आतंकवाद, हिंदू आतंकवाद, ये बार बार जो आप झूठ बोलते हैं ना, झूठ बोलो, जोरदार बोलो, बार बार बोलो, ये सबसे पहले आर के सिंह जो गृह सचिव थे उन्होंने ये बात कही थी और आपने उन्हीं आर के सिंह को टिकट दी।
ठीक है,
जिन्ना की कब्र पर जाकर रोने वाला कोई कांग्रेसी आदमी नहीं था, आडवाणी थे, वो जाकर रोए और आपने करने दिया।
ठीक है, ठीक है,
और एक लाइन अंत में और बोल देने दीजिए अंजना जी, Congress की विधवा, जर्सी गाय, खूनी पंजा, ये सारे शब्द जो हैं वो मोदी जी ने बोले हैं।
हाँ हाँ हाँ, ठीक।
मणिशंकर अय्यर जी ने उनके खिलाफ बोला तो उनके ऊपर हमने कार्रवाई की।
सुधांशु जी, सिर्फ एक लाइन में जवाब देना होगा, टाइम मेरा खत्म हो चुका है। सिर्फ एक लाइन में, सिर्फ एक लाइन में।
बस एक ही लाइन में जवाब देता हूं। जो रागिनी जी ने पैंतालीस साल पचहत्तर साल का, सारे दर्शक जाके चेक कर ले, सारा डाटा अवेलेबल है, सबसे ज्यादा बेरोजगारी महंगाई कब थी। और एक लाइन में Congress के लिए कह देना चाहता हूं कि वो पैरवी तो झूठ की करता चला गया, बस उसका चेहरा उतरता चला गया, और मंजिल समझ के बैठ गए जिस पे चंद लोग, ये मोदी जी की तरफ से कह रहा हूं, मंजिल समझ के बैठ गए जिस पे चंद लोग, मैं ऐसे कितने ही रास्तों से गुजरता चला गया।